हलो स्टुडेंट तो कल मैंने लेंज मेकर फर्मुला को प्रूब किया लेंज मेकर फर्मुला को प्रूब किया किस लेंज में प्रूब किये थे कन्वेक्स लेंज में कन्वेक्स लेंज क्या किया था कि रे को कन्वर्ज कर दिया था एक देगा पर मिला दिया था परलल लेंचिडेंट किया सबको एक ही पॉइंट पर कन्वर्ज किया इसलिए उस लेंच का नाम क्या था कन्वर्जिंग लेंच का जाता था आज हम उसी फर्मुला को फिर प्रूप करने जा रहे हैं लेकिन लेंच को क्या लेंगे इलेक्चर नमर अबरा 15 होगा तो उस लेंच को हम प्रूप करने जा रहे हैं कन्वर्जिंग में मतलब लेंच मेंकर फर्मुला लेंच मेंकर फर्मुला को हम ड्राइब करेंगे लेकिन कैसा लेंच के लिए हैं कन्वर्जिंग लेंच के लिए लेंच मेंकर फर्मुला क्या है 1YF Mu-1 1 upon R1 minus 1 upon R2 तो किसी भी lens का focal length का relation किसके साथ जो दो surface है उसके radius of curvature and refractive index के साथ जो relation बनेगा उसी relation को क्या बोलते हैं lens maker formula बोलते हैं तो आज हम lens maker formula को concave lens में prove करें concave lens actual में diverging lens होता है diverging मनें रे को क्या करता है diverge कर लता है फैला देता है तो पहले तो आगे इसका main figure बनाते है यह है concave lens है एक concave lens में दोनों surface इसका concave है बाहर से धसा हुआ एक surface का नाम ज़र है AO1B इसका ज़र है CO2D lens जिस medium में रखा हुआ उसका वर्तरांग क्या है mu1 lens जिस material का बना हुआ उसका refractive index क्या माल लिजे mu2 जैसे माल लो यह lens है marker को lens समझो इधर भी एर इधर भी एर बीच में क्या है गलास क्या बना हुए तो इस lens maker formula इसे हम प्रूब करेंगे पहले हम एक object point object का image बनावे एक ray इस पर incident किया PQ इसको यह उपर क्यो reflect किया किधर किया QR यह सीधा चला जाता अगर second surface नहीं राता तो इसको अगर आप पीछे बढ़ाते तो I dash पर माल लिजे मिला एक surface राता तो P काई में कहां बनता I dash पर बनता लेकिन यह जो QR था उसको एक वार और ही diver कर दिया उपर किधर RS अब RS को पीछे बढ़ाईएगा तो finally कहां मिलाई I पर मिला मनद दो बार reflection के बाद P का final image कहां मिलाएगा I पर बनाएगा तो इस lens में देखे क्या है Let us consider a concave lens lens लिया भेट consist of two spherical surface से बना हुआ two spherical surfaces क्या surface का नाम था AO1B और second आपका CO2D है lens जिस medium में रखा हुआ उसका refractive index लिए है M1 M1 क्या माल रहे है refractive index of the medium in which lens is placed or mu2 है refractive index of the material or medium inside the lens lens के अंदर जो medium है या material उसका उतनांक है P क्या है position of the point object है I dash क्या हुआ position of the image due to first surface और I जो दखा रहे है position है position of the final image है यह आपका figure का हम description कर दिये figure को बता दिये क्या-क्या figure में है और इस figure से अब आपको detail आपका first surface second surface का reflection हम देखाएगे आपका यह diverd किया इसको diverding क्यों किया उसका कारण आपको normal देने के बार ही पता चले कोई भी यह में ray को reflect किधर या तो towards the normal होगा या way from the normal होगा तो पहला आपने रहे reflection at surface किस पर रहे है ए ओवर बी पर अपका surface यह है कौन surface है ए ओवर बी इधर का उतनांक मुवन है लेंस के अंदर जो glass या medium है उसका उतनांक क्या है यह आपका rarer medium और glass या जो medium है अंदर में lens का क्या है denser medium है सबसे पहले एक नॉर्मल डाल दी जिया C1N1 क्या डाल दी है एक नॉर्मल P एक हम क्या लिए है point object लिए P से इस point पर एक rate को incident किया कौने को P Q यह सीधे जाता है सीधे जा रहा था लेकिन rarer से denser होता है तो क्या होता है इसमें आप जानता है कि toward the normal normal कौन है C1N1 इसके अंदर चल गया किधर चल गया QR एक rate और लिएगा यह normal के लोग में इसके पहले वाला वीडियो में detail समझाये थे कि अगर कोई rate normal पर जाता है तो undeviated पास कर जाता बिना मुड़े हुए सीधे चल गया अब यह वला यह वला आगे जाके मिलने का कोई chance नहीं यह और फैलते जा रहा है अगर आप दोनों को पीछे बढ़ाईए तो कहीं ने कहीं जाके कनभर्द होगा मालनों कहा पर मिला ही आइडास पर मिला तो इस फीगर में आप समझ यह कैसे क्या बना पाला देखिया पर्स रेकोल लिया दिरे पीक्यू लिया इंसिदेंट किस पर किया इंसिदेंट अन दी सर्फेस ए ओबन बीपर एंड आप्टर रिफ्रेक्शन के बाद रिफ्रेक्शन इट बेंट्स तुवाश्ट दी नॉर्मल नॉर्मल कौन था ती वा नन वा क्यों आज इट पासेश प्रोम रेरर टू देंसर मीडियम रेरर से देंसर जा रहा था एंड रिफ्रेक्टेड हुआ ए लोग किधर और गया किवा इस लाइन पर चल गया दूसरा जो रे लिया दि रे पी ओबन इगोज अन्डिवियेटेड क्योंकि क्यों ऐसा हुआ कि क्योंकि ये नॉर्मली इंसिडेंट किया नॉर्मली इंसिडेंट इसलिए ये सीधा तो अब आपको दोनों कटा तो नहीं अगर दोनों को आप पीछे कनवर्ज किया तीसरा पॉइंट इसलिए पी का जो इमेज बना वो कहा पड़ बना इसलिए पी का जो इमेज बना वो कहा पड़ बना आइडास पड़ बना देरफोर देरफोर आइडास जो होगा पोजीशन अब दी भर्ट्यूल इमेज बना इसका इमेज बना काल्पनिक इमेज बना अब जासा डिस्टेंस को देखिए इसका जो दूरी होगा यहां से यहां तक अबजेक्ट का दूरी यू लिजिए यह बना इमेज जोरी होगा इसको भी डास मान रहे हैं और इसका रेडियास अब करवेटर को क्या माने रवन माना रहे हैं तो O1 से P यह कौन दिस्टेंस होगा अबजेक्ट डिस्टेंस हूगा यू O1 से I progresses यह कौन दिस्टेंस हुगा image distance हुआ जिसको क्या लिया गया है भी डैस लिये उसके बाद O1 से C1 इसका क्या हुआ radius of curvature हुआ इसको क्या लिये हम R1 लिये अब हम apply कर दे रहे reflection formula जो अब पहले बता तुके reflection at a spherical surface वोला equation को इसमें लगा दे रहे apply reflection formula for कौन surface है for a spherical surface के लिए लगा रहे a spherical surface का formula था 1 mu 2 minus 1 upon R 1 mu 2 वाटा V minus 1 वाटा E इस case के लिए present case में बहुत सारा चीज को हमको change करना पढ़ेगा at present case U के जापर आप क्या लिजेगा minus U V के जापर क्या लेंगे minus V dash R के जापर ऐसे तो sign इसका minus है लेकिन R 1 R 2 का sign हम finally अंतिम एक बार में लेंगे general formula निकालने के लिए कि कोई भी lens में लेंगे no sign is taken अब आपका 1 mu 2 के जापर आपका 1 mu 2 ही लिखाएगा सारा चीज इसमें अप्लाई कर दीजे तो क्या हो जाएगा 1 mu 2 minus 1 upon R 1 1 mu 2 V के जापर क्या है minus V dash तो आगे कर दाते है minus V dash अई minus minus क्या हो जाएगा plus एक equation अम रहाए set हो गया reflection at कौन surface के लिए A1 B अब second आएगे इसी धान से detail आपको बताएगे normal देंगे तब ही पता चलेगा वो diverge क्यों कर दिया जब क्यों surface कैसा है convection है तो second का reflection कौन surface के लिए रहा है CO2 D से लेगे CO2 D में लेगे main figure से आप compare कीजिएगा तब पता चलेगा कि इसका reflection कैसे होगा किस direction में उसको गया अब केवल आपको हम CO2 D का ही figure मना रहे है यहां C बीज में O2 यहां क्या है D है और एक normal पाले तो दे दिजे C2 N2 इसका normal क्योंकि इसका center of curvature राइट साइड में होगा अब इस पर को रे इसे डेंट किया हूँ दखिया है को रे इंसीडेंट किया क्यों यह सीधा जा रहा था अब इसमें है Mew 2 इधर बाहर जो जिसमें जाना हूँ किसका उतनाख है Mew 1 यह आपका denser medium है और इधर किसमें निकलना उसको Rarer है तो denser से Rarer जाता है तो आप जानते है कि Ray जो होता away from the normal इधर जलिए दखिया मिला यह इस लो A क्वारी भी upward यह भी कर दिया RS upward RS को जब पीछे बढ़ाया गया तो जाके कहा मिला आई पर अब इस surface के लिए कोई direct object नहीं है जैसे उसके लिए direct object कौन था पीथा अब इसको आप जब पीछे बढ़ाते हैं तब जाके कहा मिलता है I dash कर तो इस surface को लगेगा क्या आपको कि जो ray incident चल रहा है कहां से आ रहा इसके लिए I dash से तो O1 से और O2 से दूरी लगभग बराबर होगा ये दूरी O1 से V dash माने थे तो इसको भीड़ है ये final image V और इसका radius of curvature को क्या माल दिए R2 माल दिए तो इसमें कैसे image माना देखे इसमें कौन पहला point दिख रहा है कि दी जो ray Qr incident on the surface Co2D Co2D per incident क्या And after refraction, refraction के बाद it bends away from the normal, away from the normal, co-normality C2N2 as it passes from denser to rarer medium And refracted हुआ along किधर इधर का है RS ये नहीं, ठीक है ये लाई हुआ, RS Refracted along, RS और एक ray तो आप जानवे करते हैं कि जो normally जाता हूँ undeviated चल जाता है तो एक ray और जो लिया जी जो ray है समझे, I dash से चलिए I dash O2 ये क्या हुआ undeviated पास कर गिया अब आपको जब RS को आप backward direction में पीछे की और बढ़ाया तब जाके उग कनभर्ध हो रहा है किस point पर हो रहा है कनभर्ध हो रहा है I पर हो रहा है If RS is produce in the reverse direction then convert and कहा पर I पर therefore I हापड क्या हो गया इसके लिए position of the virtual object इसलिए आप समझे कि दोनो जो surface है दोनो surface ray को divert करता है अपवा डारेक्शन में यह क्या हुआ इसके लिए position of the virtual image और उसका जो I dash था इसके इमेज जो था इसके लिए position of the क्या हुआ पोजीशन अप दी virtual object बना अबजेक्ट direct object तो नहीं बोल सकते लेकिन object के तरह यह बयवार कर रहा है अब आए इसका distance ले और रिफ्रेंक्शन फर्मूला जो अपलाई किये first surface पर second surface पर भी अपलाई करेंगे हम उसको O1 से और O2 से लगभग दूरी क्या होगा nearly equal ले रहा है जैसे इसके लिए object अगर हम I dash को माने तो O2 से O2 से कौन दूरी I dash जो nearly equal to होगा O1 से I dash एक कौन distance मा object distance मा तो उसका जो image distance है first surface के लिए इसके लिए क्या बन गया object distance इसको क्या लिए V dash O2 से I एक कौन distance हुआ image distance हुआ इसको क्या लिए गया V O2 से C2 इसके लिए क्या हुआ radius of curvature होग जै जिसको क्या value लिया हमने R2 लिया अब इसके लिए यही फर्मुला जो reflection फर्मुला अप्लाइ कर लिए अप्लाइ रिफ्रेक्शन फर्मुला रिफ्रेक्शन फर्मुला क्या कहता है 1 mu 2 minus 1 upon R 1 mu 2 वाटा भी minus 1 वाटा लेकिन परजेन केस में बहुत सारा चीज़ चेंज करना पड़ेगा ऐसे तो देखिए इसका यू और भी दोनो माइनस है और R क्या है इसमें पलस है तो क्या चेंज करना पड़ेगा उन देखिए इसको अगर इस केस के लिए लगाते है एट परजेन्ट केस के लिए U का भैजू क्या लिजेगा minus B does B के जापर क्या लिजेगा minus B R के जापर क्या लिजेगा R2 अभी R1 R2 का हम साइन कंसीडर ने करें R1 Mew2 के जापर आपको में यही चेंज होगा 2 Mew1 क्योंकि इसमें रे जो पास क्या Mew2 से किसमें गया था Mew1 में तो यह फर्मूला आपका चेंज करके क्या भैगा देखिए इसके लिए 2 Mew1 minus 1 R के जापर R2 यह भी minus है यह भी minus है तो minus 2 Mew1 बटा D और UK पर minus भी जापर तो minus minus क्या होगा पलस भी जापर equation number क्या हुआ 2 अब आए हमको equation 1 और equation 2 का ही जरूद पड़ेगा यह सब को हटा दते हैं उसी से हमको हम solve करनके पूरा ड्राइंग कर लेगे तो equation 1 में जो आपका equation 1 हुआ इस टर्म में है 1 Mew2 यहाँ पड़ क्या है 2 Mew1 है तो उसको भी हमको 2 Mew1 में ही convert करना पड़ेगा किसको equation 2 को 2 Mew1 में convert करने का मतलब हुआ देखिए इसका दो तरीका है कि 2 Mew1 बरा और 1 Y 1 Mew2 लिख सकते हैं जहां भी है या दूसरा तरीका क्या हो सकता है 1 Mew2 into 2 Mew1 को अगर गुना कीज़ेगा तो यह product क्या हो जागा 1 Mew2 तिसमें आप यही किजिए कि दोनों साइड 1 Mew2 से multiply कर दिया किसमें equation number 2 में multiply equation 2 by 1 Mew2 in बोच साइड दोनों साइड 1 Mew2 से हम गुना करा तो 1 Mew2 गुना 2 Mew1 minus 1 Mew2 बरा में केतना हुआ और 2 वहाँ पर गुना कीजिए minus 1 Mew2 गुना 2 Mew1 बटा B plus 1 Mew2 बटा B dash यह जब multiply कीजिएगा तो क्या हो जागा 1 1 Mew2 बटा और 2 यह भी multiplication 1 हो गया plus 1 Mew2 बटा B dash इसमें अगर हम minus को common ले लेते हैं यहा minus common लिया तो 1 Mew2 माइनास 1 अपन आट 2 माइनास 1 YV 1 Mew2 बटा D dash अब आए इसको equation number 3 मालने लेते हैं इक्वेशन 2 का जो फॉर्म था इसका फॉर्म को ही हम चेंग कर दियें किस फॉर्म कर दियें इसको भी 1 Mew2 के फॉर्म कर दियें अब आपका equation 1 का काम कड़ेगा और equation 3 का काम कड़ेगा यह दोनों equation को आप add कर दिये adding equation 1 and 3 1 को आप लिख लिए 1 Mew2 माइनस वन अपन R1 minus माइनस दिते है 1 Mew2 माइनस वन अपन R2 अब इसका इधर साइट क्या लिखा हुआ minus 1 Mew2 बटा V2 plus 1 Y U उसमें आपको उसको जोड़ना है तो जोड़ना है तो minus 1 Y plus 1 Mew2 बटा V2 यह plus minus तो cancel कर दिजे इधर आपका common क्या होगा 1 Mew2 minus 1 यहाँ पर 1 Y R1 minus 1 upon R2 तो इधर आपका equation हुआ 1 Y U minus 1 Y equation number यह result आया अब इसमें हम क्या करेंगे lens formula को apply कर रहा है lens formula apply करके उसको 1 Y F लाने का line देखिए main figure आपका बना हुआ है कोभी lens से reflection जब होता है जब ray मुड़ता है तो दो बार मुड़ता है एक first surface का reflection and second surface लेकिन अगर आपको general figure बना है general बने एक ही बार अगर मुड़ना चाहते हैं तो क्या कीजेगा यहाँ पड़ी अब्जेक्ट था यहाँ तक आपका सीधा लाए एक से प्रटकली आपका यहाँ से रिफ्रेक्शन चालो होता है फिरे यहाँ तक सीधा लाके इसको फाइनली किधर लेगिया था अब इसको आप पीछे बढ़ाएगा तो कहां मिला फाइनल इमेज आई पर बना इमेज फाइनली एक ही गो बनेगा रिफ्रेक्शन दो बार होगा जरूर लेकिन फाइनल इमेज एक बार बनेगा यह इसका अप्टिकल सेंटर हुआ तो यह पॉइंट ओवन था यह पॉइंट क्या माने थे ओटू माने थे तो ओवन से ओटू से या ओ से लगवक तीनों से दूरी क्या होगा बराबर होगा तो यह दूरी को आपको यू माने थे यह दूरी को क्या माने थे भी माने थे इस Lens formula क्या काता देखें 1y F equal to 1y V minus 1y U Sin देखो U का भी sin minus है V का भी sin क्या है minus है यह minus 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 है क्या हो गया तो यह formula का form ही gain हो गया 1 वाटा U minus 1 वाटा V ultra हो गया Equation number 5 अब देखें यहाँ पड़ यह टीट को हम क्या लिख सकते है 1YF, किस equation को equate किजिए आप, equation number 4 और 5 को equate कर दो रहे Equating equation number 4 and 5, 4 और 5 को equate किजिए गा, तो क्या equation हैगा 1YF, 1μ2-1, 1 upon R1-1 upon R2, यही आपका general lens maker formula है, जो किसी भी lens में इसको हम apply कर सकते हैं यह दो formula हुआ, this is the general lens maker formula अब जिसका भी हम bit bit में sign लिया था, U आया था, V आया, V डैस आया, वो सब तो term हट गया जिसका भी sign consider नहीं किये थे, किसका, R1, R2, लास्ट में आपका है अगर इसको हम sign लेते हैं, तब देखें इसका जासा form को change करें और इसका focal lens को हम दखाएं लेकिन negative होगा taking sign of R1 and R2 दोल दो surface है, एक surface आपका ये था इसका इधर sign क्या होगा, minus, इधर लिजेगा, second surface का sign क्या होगा, plus अगर यहाँ पर sign को लेके apply कर दे, sign लेके चले तो ये formula का form change करेगा, one mu two minus one, R1 आपका minus है, तेहाँ minus हो गया, और R2 क्या है, पलस है, तेहाँ क्या रहे जाएगा, minus अब दोनों में minus हागिया, ओ minus को आप common ले लिए, one mu two minus one, one upon R1 पलस one upon R2, convex lens में भी जब sign लिये थे, तो इसी type का formula आया था, लेकिन उसमें आगे में minus का sign नहीं आया था, इसमें आगे में क्या है, minus है, one mu two, या mu का value, कोई ही medium का, one mu two greater than क्या होगा, one, तो एक से अधिक में अगर घटाए रहे, तो ये bracket क्या होगा, positive, ये भी bracket क्या होगा, positive, जब दोनों positive है, ये positive, ये positive, ये positive, लेकिन आगे में क्या है, negative है, तो F का value आपका क्या गाएगा, negative हैगा, तो ये क्या proof करता है, proof ये ही करता है, कि concave lens का जो focal length होगा, वो क्या में होगा, negative में होगा, इसलिए concave lens जो कहलाता है, diverging lens है, diverging का figure आप समझ में आ गया, normal के बाद, convex क्या था, finally आप क्या समने देखें, ये convex lens है, convex में अगर parallel ray incident करता है, या कोई भी direction में incident करता है, तो ray को convert करता है, एक ही point पर, इसलिए, इस lens का नाम क्या होता है, converging lens होता है, और अगर आप, concave को लेते हैं, concave lens को, तो finally आपको क्या करेगा, ray को, diverge करता है, इसे आया, इसे आता है, इस पर जब ray incident करता है, तो ray को क्या करेगा, diverge करेगा, ऐसे, इसलिए, ये lens क्या कालाता है, diverging lens, और दोनों का, जो lens maker formula है, mu minus 1, 1 upon R1 minus 1 upon R2 है, लेकिन इसका जो focal length होगा, always क्या होगा, positive होगा, और concave lens का focal length, always क्या होगा, negative होगा, आपको lens maker formula है, convex में भी पहले वाला वीडियो में पूरूप कर दिये, आज इसको हम किस में कर दिये, concave में भी कर दिये, दोनों का formula सेम आया, लेकिन जब sign लिए, तो sign लेने के बाद, जासा एक में positive value आता है, एक में negative value आता है, तो उमीद है कि lens maker formula एक important topic माला जाता है, reflection of light में, आपको किसी में भी आप लिख सकते हैं, जाम में आता है तो, और अच्छा से आपनों को समझ में आएगा, thank you.